कि ये एक मार्कर है, ये सॉलिड ऑब्जेक्ट है, ठीक है। इसको हम टर्न करेंगे तो ये तो टर्न तो नहीं होगा, ये टूट जाएगा, टर्न नहीं होगा। लेकिन जो है measuring tape है, उसके अंदर जो स्ट्रिप होती है पतली सी मेटल की, उसको हम इधर उधर भी कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, ऐसे करें, ऐसे करें, जिस तरह मर्ज़ी करें आप उसको टर्न करें, ऊपर करें, नीचे करें, तो वो ईजिली टर्न हो जाएगी। इसीलिए इसको कहा गया है कि ये एक फ्लेक्सिबल टूल है। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, तो क्या हाल हैं आपके? बिल्कुल ठीक ठाक हैं एकदम। सो, हम स्टडी कर रहे हैं Class 9 Physics का chapter number 1, physical quantities and measurements. जैसा कि इस चैप्टर के नाम से ही ज़ाहिर है कि इस चैप्टर में हम फिज़िकल क्वांटिटीज़ के बारे में स्टडी करेंगे। जैसा कि हमने पिछले लास्ट लेक्चर्स में स्टडी किया बेस क्वांटिटीज़, डिराइव्ड क्वांटिटीज़ के बारे में। अब हम स्टडी करेंगे कुछ measuring instruments के बारे में। सो, हमारे पास सबसे पहले तो दो instruments हैं जिसका नाम है the meter rule and the measuring tape. इसके बारे में हम आज स्टडी करेंगे। नेक्स्ट आने वाले लेक्चर में हम इंशाल्लाह vernier caliper and screw gauge के बारे में स्टडी करेंगे। सो चलें कॉपी पेंसिल निकाल लें और लेक्चर को नोट करना स्टार्ट करें। सो सबसे पहले हेडिंग दे लेते हैं measuring instruments. सो जैसा कि नाम से ही ज़ाहिर है कि इसमें हम instruments के बारे में स्टडी करेंगे, ऐसे instruments जिसकी मदद से हम कुछ फिज़िकल क्वांटिटीज़ को मेजर करते हैं। अब फिज़िकल क्वांटिटीज़ से क्या मुराद है कि मान लें कि हमारे पास ये एक ऑब्जेक्ट है, हम इस ऑब्जेक्ट की लेंथ मेजर करना चाहते हैं, तो लेंथ क्या है? लेंथ एक फ़िज़िकल क्वांटिटी है। सो, अगर हम इस ऑब्जेक्ट की लेंथ मेजर करना चाहते हैं तो हम एक इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करेंगे जिसका नाम है the meter rule. So measuring instruments की अगर हमें डेफिनेशन पूछी जाती है एग्जाम पॉइंट एग्जाम में, तो हम क्या लिख के आएंगे? Measuring instruments. Measuring instruments को हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं? Are used to measure some physical quantities, physical quantities. जैसा कि हमारे पास लेंथ है, फिजिकल क्वांटिटी मास है, टाइम है, वॉल्यूम and temperature etcetera. So ये हमारे पास सम फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं जिसको हम मेजर कर सकते हैं सम इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करके। अब पुराने वक्तों में क्या होता था कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिसकी मदद से हम टाइम को मेजर कर सकते थे। अब क्योंकि आजकल नई टेक्नोलॉजी है तो नए इंस्ट्रूमेंट्स आ गए हैं जो कि पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा एक्यूरेट हैं। अब अगर हम पास्ट की बात करें तो हमारे पास टाइम मेजर करने के लिए बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं, लेकिन मैं सिर्फ दो इंस्ट्रूमेंट्स यहाँ पर लिखूँगा। नंबर वन है सन डायल। सन डायल की मदद से हम इस, अ, टाइम को मेजर करते थे। एंड नेक्स्ट है वाटर क्लॉक। अब इन दो इंस्ट्रूमेंट्स की मदद से हम टाइम तो मेजर कर लेते थे, लेकिन वो टाइम इतना ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है जैसा कि आज के दौर में हमारे पास जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं नए, जैसा कि स्टॉप वॉचेस हैं, अ, स्मार्टफोन्स हैं, उसके अंदर स्टॉप वॉचेस होती हैं, उसमें हम टाइम मेजर कर सकते हैं। जैसा कि आज, अ, स्मार्ट वॉचेस आ गई हैं, अ, और बहुत सारे ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनकी मदद से हम टाइम को मेजर कर सकते हैं बहुत ही एक्यूरेट के साथ। ठीक है, तो ये हमारे पास सम इंस्ट्रूमेंट्स थे जिसकी, जिसको हम पुराने वक्तों में मेजर करते थे, इसलिए ये एक्यूरेट नहीं थे। अब सबसे पहला जो आज इंस्ट्रूमेंट हम, अ, इंस्ट्रूमेंट के बारे में स्टडी करेंगे वो है The Meter Rule. अब meter rule क्या है? अगर हमारे पास किसी ऑब्जेक्ट की लेंथ वन मीटर है या वन मीटर से कम है तो हम उस ऑब्जेक्ट की लेंथ को मेजर कर सकते हैं easily by using the meter rule. So ये नोट कर लें। इसके बाद हम हेडिंग देते हैं the meter rule. The meter rule. अब meter rule की मदद से हम किसी ऑब्जेक्ट की लेंथ को मेजर कर सकते हैं। अगर उस ऑब्जेक्ट की लेंथ वन मीटर है या वन मीटर से कम है तो हम उस ऑब्जेक्ट की लेंथ को इजीली मेजर कर सकते हैं बाय यूजिंग meter rule. या फिर अगर हमारे पास कोई पॉइंट ए है और नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास पॉइंट बी, इन दोनों पॉइंट्स के दरमियान के डिस्टेंस को भी हम मेजर कर सकते हैं बाय यूजिंग meter rule. मान लें कि इन पॉइंट्स के दरमियान डिस्टेंस है फिफ्टी सेंटीमीटर्स, ठीक है, तो हम इसको मेजर कर सकते हैं किसकी मदद से? Meter rule की मदद से। ठीक है, अब वन मीटर ये जो, अ, इंस्ट्रूमेंट है ये इक्वल होता है 1 मीटर के। इसकी लेंथ होती है सिर्फ और सिर्फ 1 metre. 1 metre is equal to 100 centimetre, यानी कि हम किसी दो पॉइंट्स के दरमियान के डिस्टेंस को 100 सेंटीमीटर तक मेजर कर सकते हैं। जैसा कि हमारे पास ये दो पॉइंट्स हैं, इनके दरमियान का डिस्टेंस 50 सेंटीमीटर है। ये हमने मेजर किया किसकी मदद से? meter rule की मदद से। सो, अक्सर हमारे पास एग्जाम में डेफिनेशन पूछी जाती है व्हाट इज़ meter rule, यहाँ पे write a detail note on meter rule. तो हम एग्जाम में क्या लिख के आएंगे वो हम यहाँ पे लिखते हैं 1 metre is equal to 100 centimetre. So इसकी डेफिनेशन है a meter rule is a measuring instrument. ये भी एक measuring instrument है ना, जिसकी मदद से हम लेंथ को मेजर करते हैं, या भी किसी दो पॉइंट्स के दरमियान के डिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं easily. Measuring instrument used to measure length और डिस्टेंसेस एक्यूरेटली, बहुत ही एक्यूरेटली के साथ, अप टू 1 मीटर। हम किसी दो पॉइंट्स के दरमियान के डिस्टेंस को या भी या फिर किसी ऑब्जेक्ट की लेंथ को मेजर कर सकते हैं अप टू 1 मीटर तक, 1 मीटर तक। 1 मीटर से ज़्यादा अगर उस ऑब्जेक्ट की लेंथ है तो वो हम मेजर करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो 1 मीटर तक हम इजीली उसको मेजर कर सकते हैं, ठीक है। 1 मीटर है या 1 मीटर से कम है, ठीक है। आमतौर पर ये जो meter rule है ये बना होता है, लकड़ी का भी होता है, it is made of wood, लकड़ी का भी होता है, प्लास्टिक का भी होता है, प्लास्टिक और मेटल का भी होता है, ठीक है। सो समझ आ गई meter rule की। इसके नाम से ही जाहिर है ये ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो किसके 1 मीटर के बराबर है। 1 मीटर मीन्स 100 सेंटीमीटर, क्लियर है। सो नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट है हमारे पास अब measuring tape. अब measuring tape क्या है, आपने देखा होगा अक्सर इलेक्ट्रिशियंस के पास होती है measuring tape, एक इतनी सी बनी होती है, उसके अंदर रोल हुई होती है, एक बिल्कुल बारीक सी ना थिन सी स्ट्रिप होती है, लॉन्ग सी। अब उसकी जो लेंथ होती है वो डिफरेंट कैटेगरीज की होती है लेंथ। उसमें उसकी लेंथ 10 मीटर की भी होती है, साइजेस होते हैं मुख्तलिफ, 50 मीटर की भी होती हैं एंड 100 मीटर की भी होती हैं, और भी बहुत सारे साइजेस होते होंगे।
लेकिन आपने इतना याद रखना है कि इसकी लेंथ इसके मुकाबले में ज़्यादा होती हैं। ये तो सिर्फ इसमें हम सिर्फ़ और सिर्फ एक मीटर तक की लेंथ को मेजर कर सकते हैं, लेकिन इसमें हम बहुत सारे लॉन्ग डिस्टेंसेस को या लॉन्ग लेंथ को ईजिली मेजर कर सकते हैं। सो नेक्स्ट हेडिंग दें measuring tape, ये नोट कर लें। चलेंगे तो नेक्स्ट हेडिंग क्या देनी है, measuring tape. लेक्चर आज थोड़ा सा बोरिंग है, सिर्फ थ्योरेटिकल है इसलिए। मेजरिंग ये अक्सर घरों में होती है, आपके पास हो सकता है आपके घर में भी हो। Measuring tape. So measuring tape की अगर हमारे पास डेफिनेशन आती है एग्जाम में तो हम उसमें क्या लिखेंगे, A measuring tape is a flexible tool. अब यहाँ पे फ्लेक्सिबल से क्या मुराद है, फ्लेक्सिबल टूल है ये बहुत ज़्यादा। जैसा कि ये एक मार्कर है, ये सॉलिड ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इसको हम टर्न करेंगे तो ये तो टर्न तो नहीं होगा, ये टूट जाएगा, टर्न नहीं होगा। लेकिन जो है measuring tape है उसके अंदर जो स्ट्रिप होती है पतली सी मेटल की, उसको हम इधर उधर भी कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, ऐसे करें ऐसे करें, जिस तरह मर्ज़ी करें आप उसको टर्न करें, ऊपर करें नीचे करें, तो वो इजीली टर्न हो जाएगी। इसीलिए इसको कहा गया है कि ये एक फ्लेक्सिबल टूल है। किस लिए इस्तेमाल होता है, यूज्ड टू मेजर लॉन्ग डिस्टेंसेस और लेंथ एक्यूरेटली। इसमें हम किसी भी दो पॉइंट्स के दरमियान अगर डिस्टेंस वन मीटर से ज़्यादा है, यानी कि टेन मीटर है, ट्वेंटी मीटर्स है या फिफ्टी मीटर्स है, तो हम उसको मेजर कर सकते हैं बाय यूजिंग measuring tape, जिसको आप इंचिस टेप भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अच्छा, इंचिस टेप, ठीक है। सो ये किससे मिलकर बनी होती है? ये मेटल की एक बड़ी सी स्ट्रिप होती है जो कि एक फ्लेक्सिबल टूल है, जो कि क्या है, फ्लेक्सिबल टूल है। So a measuring tape is a flexible tool used to measure long distances और लेंथ एक्यूरेटली। इसके जो साइजेस होते हैं टेन मीटर भी होता है, फिफ्टी मीटर और हंड्रेड मीटर भी होते हैं, और भी बहुत सारे साइजेस होते होंगे, ठीक है। सो इसमें हम टेन मीटर तक के डिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं, फिफ्टी मीटर के, हंड्रेड मीटर के डिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं। सो इन इंस्ट्रूमेंट को स्टडी करना इसलिए ज़रूरी है कि जब भी हम physics के physics में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं तो उन एक्सपेरिमेंट्स में हमें समटाइम्स किसी ऑब्जेक्ट की लेंथ को मेजर करना पड़ सकता है। तो हमारे पास ज़ाहिर बात है कोई एक इंस्ट्रूमेंट तो होना चाहिए जिसकी मदद से हम उस ऑब्जेक्ट की लेंथ को मेजर कर सकें। आमतौर पर जो physics की लैब में पढ़ा होता है वो The Meter Rule पढ़ा होता है लाजमी। Meter Rule तो लाजमी होगा लैब में, ठीक है। सो आज हमने सिर्फ और सिर्फ दो ही इंस्ट्रूमेंट के बारे में स्टडी किया है, The Meter Rule और measuring tape. नेक्स्ट आने वाले लेक्चर में हम इंशाल्लाह vernier caliper के बारे में कंप्लीट डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अब इस लेक्चर से मुतलिक जो मैं एक वर्कशीट बनाऊंगा उसको आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं मेरे फर्स्ट कमेंट पे जो पिन हुआ होगा, ठीक है। आप वहाँ पे जाके क्लिक मिल जाएगा, आप इजीली वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड वर्कशीट है, उसमें सम एम सी क्यूज़ होंगे, कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे, आप उनको सॉल्व करें तो हो सकता है वो एग्जाम पॉइंट एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सो आज हमने सिर्फ और सिर्फ दो इंस्ट्रूमेंट के बारे में स्टडी किया, measuring tape and the meter rule. Next आने वाले लेक्चर में हम इंशाल्लाह vernier caliper के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।